इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ट्रिग्नोमेट्री का कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika. जो क्लास चल रहा है उसका पीडीएफ आपको मिलता है Maths Vatika टेलीग्राम के ऊपर, तो सभी लोग टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। आज के क्लास में जिन कॉन्सेप्ट को हम लोग देखने वाले हैं, एक बार पहले उसका ओवरव्यू आप देख लीजिए। एक तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, उसके बाद फिर जो है इस कॉन्सेप्ट के ऊपर जो आधारित क्वेश्चंस आपके एग्जाम में खूब देखने को मिलता है, इसको भी यहाँ पे हम लोग देखेंगे इन क्वेश्चंस को। इसके अलावा देख लीजिए यहाँ जो आप कॉन्सेप्ट देख पा रहे होंगे इसको भी हम लोग देखेंगे और फाइनली इसको करके हम लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे और इस क्लास को हम लोग फिनिश करेंगे। तो बने रहिएगा बस लगातार, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सेशन आज का होने वाला है। देखिएगा सबसे पहले जो पहला टाइप है उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ क्या है, sec theta plus tan theta बट्टा sec theta minus tan theta का वैल्यू पाँच बट्टा तीन है, तो हमें साइन थीटा का वैल्यू इस क्वेश्चन में बताना है। गौर से एक चीज़ समझिएगा, यह जो क्वेश्चन है ना वह आपका कंपोनेंडो और डिविडेंडो पे आधारित है। तो पहले दो मिनट में जो है हम लोग कंपोनेंडो और डिविडेंडो समझ लेते हैं। कंपोनेंडो और डिविडेंडो क्या होता है, तो जैसे मान लीजिए कि कभी इस तरीके से लिखा हो एक्स बट्टा वाई बराबर अगर ए बट्टा बी इस प्रकार से लिखा हुआ हो, तो अगर हम इसका कंपोनेंडो और डिविडेंडो करें क्या होता है समझिएगा। नीचे जो वैल्यू आप देख रहे हैं ना, एक बार इस वैल्यू को ऊपर में जोड़ लीजिए, तो हम क्या लिखेंगे एक्स प्लस वाई, यानी नीचे वाले वैल्यू को हम ऊपर में जोड़ लिए। यही कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझिएगा। और फिर हम क्या करेंगे, ये जो वैल्यू है नीचे वाला इसको ऊपर वाले में से घटा लीजिए, यानी कि एक्स माइनस वाई, यही क्या कहलाता है कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। यानी नीचे वाले वैल्यू को एक बार ऊपर में जोड़ेंगे और नीचे वाले वैल्यू को एक बार ऊपर वाले में से घटाएंगे, जोड़कर ऊपर लिखेंगे, घटा करके नीचे लिखेंगे। अब एल एच एस का आप कंपोनेंडो डिविडेंडो किए हैं तो इसका भी करिए। आप बोलोगे सर यह हो जाएगा ए प्लस बी बट्टा A minus B, A plus B बट्टा क्या हो जाएगा ए माइनस बी। तो अगर x बट्टा वाई बराबर ए बट्टा बी है, अगर ऐसा है तो फिर आपका x plus Y बट्टा x minus Y बराबर ए प्लस बी बट्टा ए माइनस बी भी हो जाएगा। आप प्रैक्टिकली कोई भी नंबर लेकर के इसको चेक करके देख सकते हैं। अगर x बट्टा वाई बराबर ए बट्टा बी है तो x plus Y बट्टा x minus Y बराबर ए प्लस बी बट्टा ए माइनस बी भी हो जाएगा। अब और देखिए, अगर हम आपसे कहें कोई और नंबर दे, हम आपसे कहें कि आप बताइए कि ए बाई रूट टू बराबर इधर कुछ और दे रखा है, मान लीजिए एक्स बट्टा वाई दे रखा है, आप इसका कंपोनेंडो और डिविडेंडो कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। रूट टू को एक बार ऊपर में जोड़ देना है तो हम क्या लिखेंगे ए प्लस रूट टू, और एक बार घटा लेना है तो क्या लिखेंगे ए माइनस रूट टू। आप इसका भी करिए, वाई को एक बार जोड़ लेंगे तो एक्स प्लस वाई हो जाएगा और एक बार घटा लेंगे तो क्या होगा एक्स माइनस वाई हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से अगर कभी नंबर इसी तरीके से लिखा रहे एक्स प्लस वाई बट्टा एक्स माइनस वाई बराबर ए प्लस बी बट्टा ए माइनस बी, इस प्रकार से रहे ए प्लस बी बट्टा ए माइनस बी, इसका कंपोनेंडो क्या हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं।
इस बार जो है हमें क्या करना है, एक्स बट्टा वाई बराबर ए बट्टा बी का कंपोनेंडो किए थे तो कंपोनेंडो डिविडेंडो किए थे तो इतना आया था। अगर मान लीजिए कि हमें डाटा ही इस फॉर्म में मिल जाए तो इसका अगर हम कंपोनेंडो और डिविडेंडो करेंगे तो क्या मिलेगा, तो गौर से देखिएगा। आप क्या करिएगा, ऊपर वाले में एक बार नीचे वाले को जोड़ दीजिएगा, तो x plus Y में हम जोड़ देंगे x minus Y, यही तो करते हैं। और एक बार ऊपर वाले में से यानी x plus Y में से घटा लेंगे, किसको घटाएंगे, नीचे वाले को, तो जिसको घटाएंगे उसका चिन्ह बदलेगा ना, तो इन दोनों का चिन्ह बदलेगा। x plus में है तो x minus में हो जाएगा और y minus में है तो y plus में हो जाएगा, क्योंकि इसको हम लोग घटा रहे हैं, तो जिसको भी घटाते हैं उसका चिन्ह बदल जाता है। बराबर इधर देख लीजिए, a plus B में एक बार क्या करेंगे हम, नीचे वाले को जोड़ेंगे तो प्लस ए प्लस बी हो जाएगा, और a plus B में से एक बार हम क्या करेंगे, a plus B में से एक बार हम नीचे वाले को घटाएंगे, तो घटाने पर चिन्ह बदलता है, a plus में है तो a minus में हो जाएगा, b minus में है तो b plus में हो जाएगा। अब इसको देखिए यहाँ पे समझिएगा, plus y minus y cancel हो गया, एक्स और एक्स क्या बचा ऊपर में, टू एक्स आपका बच गया है। और यहाँ पे देखिए minus x minus x cancel, y plus y क्या है आपका, टू वाई हो गया इधर बराबर। इसी प्रकार से यहाँ देख लीजिए, ए प्लस बी यहाँ माइनस होगा ना, नीचे वाला जोड़ रहे हैं, तो plus b minus b cancel, तो ए और ए क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। और साथ में यहाँ देख लीजिए minus a plus a cancel, b और बी क्या हो गया, टू बी हो गया, दो से दो कैंसिल, दो से दो कैंसिल, फिर से क्या गया, एक्स बट्टा वाई बराबर ए बट्टा बी। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर x बट्टा वाई, यहाँ देखिए x बट्टा वाई बराबर ए प्लस बी का कंपोनेंडो डिविडेंडो करिएगा तो इतना आएगा, और अगर इस फॉर्म में डाटा है और इसका कंपोनेंडो डिविडेंडो करिएगा तो वापस से आपका इतना आ जाएगा। वापस से किस फॉर्म में आ गया आपका, x बट्टा वाई बराबर ए बट्टा बी के फॉर्म में, तो इस फॉर्म में आपका वापस से नंबर आ जाएगा। इतना समझ गए हैं। अब आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखिए, सवाल नंबर दो, अगर हम इस पार्ट का कंपोनेंडो और डिविडेंडो करें तो हमारे पास क्या मिलेगा, हमारे पास मिलेगा साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। आप बोलोगे सर यह कैसे कर दिए, अभी जस्ट देखे हैं ना, x plus Y बट्टा x minus Y का कंपोनेंडो डिविडेंडो क्या मिलता है, x बट्टा वाई, या इसको देख करके भी आप पहचान सकते हैं कि कॉस जोड़ा गया है कॉस घटाया गया है, यानी साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा इसका कंपोनेंडो डिविडेंडो करने पे आएगा। आप चाहे तो sine theta minus cos theta ऊपर में जोड़ सकते हैं और फिर इसमें से sine theta minus cos theta घटा सकते हैं। इसी चीज़ को हम लोग पीछे देखे हैं, समझे हैं। तो अगर आप इसका कंपोनेंडो डिविडेंडो करिएगा तो क्या मिलेगा, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा बराबर, अगर आप एल एच एस का किए हैं तो आर एच एस का भी करना पड़ेगा, तो चार को पाँच में जोड़ लीजिए कितना होगा नौ, और पाँच में से चार घटा लीजिए एक, यानी नीचे वाले को एक बार ऊपर में जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे, जोड़ के ऊपर घटा करके नीचे हो गया कंपोनेंडो डिविडेंडो। अब देखिए साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा क्या होता है, आप बोलोगे सर साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा टेन थीटा होता है, तो टेन थीटा का मान कितना हो गया नौ बट्टा एक यानी कि नौ। तो अगर टेन थीटा का मान नौ है तो कॉट थीटा का मान क्या होता है सर, कॉट थीटा का मान टेन का उल्टा, तो टेन थीटा का मान नौ, तो कॉट थीटा का मान एक बट्टा नौ, यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। एक बार टेन थीटा का मान निकल गया यानी कि लंबटा आधार निकल गया है, लंबटा आधार हमारे पास है तो हम कर्ण निकाल करके बाकी का कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो हमसे पूछा जाता तो हम उसको बता सकते हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पे कॉट थीटा पूछा गया है और टेन थीटा निकाल चुके हैं तो टेन थीटा का जस्ट हम लोग रिवर्स कर लेंगे। अगर हम इसका कंपोनेंट और डिविडेंडो करेंगे तो क्या मिलेगा? इस वाले का एलएचएस का करेंगे तो सेक थीटा ऊपर में और नीचे में क्या मिलेगा हमें? टेन थीटा मिलेगा। आप इसको प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं। एक्स प्लस वाई बटा एक्स माइनस वाई का कंपोनेंडो डिविडेंडो एक्स बट्टा वाई हो जाता है। बराबर इसका भी करिए, तीन को पाँच में जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा और पाँच में से तीन घटाएँगे तो दो हो जाएगा। Sec theta minus tan theta क्या होता है? सर सेक थीटा होता है वन बाई कॉस थीटा, ठीक है? और साथ में टेन थीटा क्या होता है? साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा। कॉस थीटा बट्टा क्या हो जाएगा? साइन थीटा और बराबर आठ बट्टा दो यानी कितना? ये आपका चार हो जाएगा। इसको कैसे किए? देखिए सेक थीटा होता है one by cos theta cos theta का उल्टा होता है ना। और फिर नीचे देखिए सेक थीटा के लिए इतना लिखिए, बट्टा के जगह बट्टा लिखेंगे, टेन थीटा का मतलब साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, यही तो होगा। अब देख लीजिए, बट्टा के नीचे बट्टा के नीचे बट्टा इस तरह से हो तो नीचे वाला उलट के गुना, यानी एक बट्टा कॉस थीटा में उलट के गुना, यानी साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा है तो हम कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा कर लेंगे, यही तो करते हैं। एक्स बट्टा वाई बट्टा वाई बट्टा जेड रहे तो नीचे वाला उलट के गुना, तो एक बट्टा कॉस थीटा इसका मान और यह साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा होगा तो गुना कर लिए कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा से, ठीक है। अब देखिए कॉस यहाँ भी है, कॉस यहाँ भी है, कैंसिल हो गया। एक बट्टा साइन थीटा का मान कितना है? एक बट्टा साइन थीटा का मान चार है। हमें किसका मान बताना है? हमें बताना है यहाँ पे साइन थीटा का मान। तो जब एक बट्टा साइन थीटा का मान चार है, इसका मतलब साइन थीटा का मान क्या हो जाएगा? उल्टा कर दीजिए, एक बट्टा चार, तो एक बट्टा चार आपका आंसर। वैसे भी एक बट्टा साइन थीटा क्या होता है? कॉसेक थीटा। तो कॉसेक थीटा का मान चार हो गया तो साइन थीटा का मान क्या होगा? एक बट्टा चार। या फिर कभी भी एक बट्टा एक्स का मान अगर दो है तो एक्स का मान एक बट्टा दो हो जाएगा। एक बट्टा एक्स का मान पाँच है तो एक्स का मान एक बट्टा पाँच हो जाएगा। तो एक बट्टा साइन थीटा का मान चार है तो साइन थीटा का मान क्या हो जाएगा? एक बट्टा चार हो जाएगा। अब साइन थीटा का मान आया यानी कि लंब बट्टा कर्ण आ गया, हम आधार निकाल सकते हैं और आधार निकालने के बाद जब आपके पास लंब आधार कर्ण होगा तो फिर कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो जो पहला कॉन्सेप्ट था आज का यही था, अगर कभी भी आपके सामने इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाए तो अब आपको उसको सोल्व करने में कहीं दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे बढ़िए, अब चलते हैं हम लोग कॉन्सेप्ट नंबर दो पे। यहाँ देखिए, इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। A sine theta plus B cos theta का वैल्यू अगर मान लीजिए दे रखा है कुछ भी, यहाँ पे हम सी ले लिए हैं, सी दे रखा हो, और आपसे A cos theta minus B sine theta का मान पूछ दे, या फिर इसी चीज़ को इस फॉर्म में, इसी चीज़ को इस फॉर्म में भी दिया जा सकता है। जैसे गौर से देखिएगा, दोनों में डिफरेंस क्या है। यहाँ देखिए साइन थीटा का कॉफिशियंट ए है, कॉस थीटा का कॉफिशियंट क्या है, बी है। अब इसमें देख लीजिए उल्टा हो गया है, जो साइन का कॉफिशियंट था अब किसका हो गया, कॉस का, और जो कॉस का कॉफिशियंट था अब किसका हो गया है, साइन का। बस इतना ही होता है, बीच में अगर प्लस है तो यहाँ माइनस होगा, माइनस देगा तो प्लस देगा, प्लस पूछेगा, ठीक है। तो जब भी इस तरीके का बनता है आपका संबंध तो इसमें देख लीजिए, इसमें साइन थीटा का कॉफिशियंट क्या है, ए है, तो आप करिए A square plus cos theta का कॉफिशियंट क्या है, बी है, तो करिए बी स्क्वायर बराबर इसका वैल्यू क्या है, सी है, तो सी स्क्वायर प्लस नीचे वाला का वैल्यू क्या है, डी है, तो डी स्क्वायर। यह आपका रिलेशन निकलता है।
जब भी इस तरह का केस आपका बनता है तो यहाँ भी क्या रिलेशन निकलेगा, देख लीजिए, A cos theta minus B sine theta का मान दिया है और A sine theta plus B cos theta का मान पूछा है। माइनस दे के प्लस पूछेगा या प्लस दे करके माइनस पूछेगा। अच्छा यहाँ में क्या बताना है, एक्स का मान। तो एक्स का मान बताना है तो एक्स कैसे निकालेंगे, तो हम यहाँ पे यही चीज़ तो लिखेंगे। यहाँ देखिए साइन थीटा का कॉफिशिएंट ए है तो ए स्क्वायर, कॉस थीटा का कॉफिशिएंट बी है तो बी स्क्वायर बराबर, इधर बराबर में वैल्यू है सी तो सी स्क्वायर प्लस इधर एक्स है तो एक्स स्क्वायर करेंगे। अब अगर हमें एक्स स्क्वायर का वैल्यू यहाँ से चाहिए या एक्स का वैल्यू चाहिए तो हम सी स्क्वायर को इस तरफ लाएंगे, तो सी स्क्वायर को इस तरफ लाएंगे तो क्या मिल जाएगा हमारे पास, A square plus B square minus का सी स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि सी स्क्वायर इधर प्लस में है, और यह वैल्यू किसका होगा, एक्स स्क्वायर का, तो एक्स का वैल्यू इसका अंडर रूट हो जाएगा, और जब अंडर रूट करिएगा तो वैल्यू प्लस माइनस दोनों में आएगा। कहने का मतलब है कि A cos theta minus B sine theta बराबर सी और A sine theta plus B cos theta बराबर एक्स दे रखा हो और एक्स का मान पूछे तो हम लिखेंगे A square plus B square minus C square और यह रहेगा अंडर रूट। तो कौन सा ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा, plus minus A square plus B square minus C square under root. यहाँ भी देख लीजिए, अगर हम आपसे पूछे कि डी का मान क्या हो जाएगा तो डी का मान हो जाएगा A square plus B square minus C square और यह कहाँ रहेगा, यह आपका अंडर रूट रहेगा। देख सकते हैं सी स्क्वायर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा और स्क्वायर हटाएंगे तो रूट हो जाएगा, यानी फिर से वही केस बनता है। तो आप सोचोगे कि यह हुआ कैसे, तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं। जैसे देख लीजिए, दोनों समीकरण का के को स्क्वायर करके अगर हम जोड़ दें, दोनों समीकरण का क्या कर दे, स्क्वायर करके अगर हम जोड़ दें, जैसे यहाँ पे हमारे पास क्या है, A sine theta plus B cos theta है, बी कॉस थीटा है ना, तो इसका हम कर लेते हैं वर्ग, और इधर हमारे पास क्या है, सी है, तो सी का भी कर लेते हैं वर्ग। उसी प्रकार से इधर क्या है हमारे पास, A cos theta minus B sine theta, यही तो है, हम इसका भी कर लेते हैं स्क्वायर, तो इधर जो वैल्यू है डी, इसका भी क्या हो जाएगा स्क्वायर, और स्क्वायर करके अगर हम इसको जोड़ लें, अब जोड़िएगा तो क्या होगा, गौर से देख लीजिएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा हमारे पास, इसका स्क्वायर करिए तो यह होगा A square sine square theta plus A square या बी स्क्वायर होगा ना, तो B square cos square theta. अब A square B square plus two A B, तो टू इंटू ए के जगह ए साइन थीटा, बी के जगह बी कॉस थीटा, तो ए बी ए गुना बी साइन थीटा इंटू क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta, और बराबर इधर वैल्यू आपका सी स्क्वायर है तो सी स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर, इधर वैल्यू आपका क्या है, सी स्क्वायर है तो सी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से इसको तोड़िए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो ए स्क्वायर, तो A square cos square theta plus B square, तो B square sine square theta minus two A B होगा ना, तो minus two A B sine theta into cos theta हो जाएगा, और बराबर इधर वैल्यू आपका डी है तो डी स्क्वायर। कहने का मतलब ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे तोड़िए तो ए स्क्वायर इतना, बी स्क्वायर तो बी साइन थीटा इसका स्क्वायर इतना, माइनस टू ए बी तो माइनस दो गुना A A cos theta into B sine theta, यानी A B cos theta into sine theta या sine theta into cos theta लिखे। अब वर्क करके इसको अगर आप जोड़ते हैं तो जोड़ने पे देखिए क्या होगा, जोड़ने पे यहाँ देखिए इस दोनों को अगर आप जोड़ते हैं तो क्या बचेगा आपके पास? देखिए sine square theta a square अगर कॉमन लेते हैं इस दोनों में से तो sine square theta cos square theta एक हो जाएगा और एक में ए स्क्वायर जोड़ते हैं तो क्या आ जाएगा आपका? इसका योगफल आपका आ जाएगा ए स्क्वायर। यहाँ क्या बचेगा? सिर्फ़ ए स्क्वायर, क्योंकि दोनों में से ए स्क्वायर कॉमन लीजिएगा तो यहाँ साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा, तो sine square theta plus cos square theta बराबर क्या हो जाएगा? वन। तो ए स्क्वायर में वन से गुना करिएगा वन। यहाँ बी स्क्वायर प्लस है तो प्लस, बी स्क्वायर कॉमन लीजिए, cos square theta plus sine square theta one हो जाएगा, तो बी स्क्वायर गुना वन यानी कि यहाँ रह जाएगा बी स्क्वायर, और यह आपका प्लस में यह माइनस में कट गया, बराबर इधर क्या बचा आपके पास? C square plus D square बचा। इसी चीज़ को प्रैक्टिकली प्रूव किया गया है, आपको बस इतना ध्यान रखना है, ठीक है। क्या करना है आपको? सिर्फ़ इतना ध्यान रखना है कि अगर ऐसा फॉर्म बनता है इसका मतलब कि इसका जो कॉफिशिएंट होगा उसका स्क्वायर प्लस इसका कॉफिशिएंट का स्क्वायर बराबर इन दोनों का जो वैल्यू है उसके वर्गों का योग जो है वो आपस में क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। तो नंबर तीन क्वेश्चन का आंसर आप देख लिए। अब आइए यहाँ देख लीजिए कुछ क्वेश्चन है आपके पास। एक a cos theta minus b sine theta का वैल्यू एक्स है और b cos theta plus a sine theta का वैल्यू वाई है। तो यहाँ पे बताइए इसका कॉफिशिएंट क्या है? ए है, तो ए स्क्वायर बराबर कॉस का कॉस का कॉफिशिएंट ए था, साइन का क्या है? बी है, तो बी स्क्वायर बराबर इसका वैल्यू क्या है आपका? एक्स है, तो एक्स स्क्वायर बराबर इसका वैल्यू क्या है? वाई स्क्वायर, यही तो आपस में बराबर होगा। पूछा क्या है हमें? X square plus y square का मान बताना है, किसके बराबर हो जाएगा? A square plus b square के बराबर, विकल्प डी आंसर। ठीक उसी प्रकार से इसमें चलिए, x cos theta minus y sine theta का वैल्यू दो है, तो x sine theta minus y cos theta का वैल्यू हमें निकालना है। तो सबसे पहले देखिए इसका कॉफिशिएंट क्या है? एक्स है, तो एक्स स्क्वायर प्लस दूसरा कॉफिशिएंट क्या है? वाई है, तो वाई स्क्वायर बराबर इस पूरा का वैल्यू दो है तो दो का स्क्वायर प्लस इस पूरे का वैल्यू चार है तो चार का स्क्वायर, सोलह चार कितना हो जाएगा? बीस, यानी x square plus y square बराबर बीस वाला ऑप्शन कौन सा है? X square plus y square बराबर बीस, ऐसा ऑप्शन आपका विकल्प ए है, तो विकल्प ए ही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक्स कॉस थीटा, यहाँ एक्स साइन थीटा, ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? X square plus y square बराबर कितना? दो का स्क्वायर चार और चार का स्क्वायर सोलह, सोलह चार बीस, हमारा आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा विकल्प ए। विकल्प ए में ही तो ऐसा है ना। आगे बढ़िए, आगे चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ देख लीजिए sine theta minus cos theta का मान दिया है और sine theta plus cos theta का मान हम लोगों से पूछा है। पीछे देख सकते हैं आप, क्वेश्चन तो कुछ ऐसा ही था ना, यहाँ भी देख लीजिए साइन थीटा कॉस थीटा का मान दिया है और इसका मान अगर पूछा जाए, जैसे यहाँ देख लीजिए इसका मान देकर के इसका मान पूछा जाए तो क्या करते हैं हम लोग, हम लोग देखिए क्या करेंगे, गौर से समझिएगा। Sine theta minus cos theta का मान, sine theta minus cos theta का मान आपका कितना है, यह मान आपका सात बट्टा तेरह है। हम लोगों से क्या पूछा गया है, sine theta plus cos theta का मान।
उसी थ्योरम से आप इसको भी सोल्व कर सकते हैं। इसको अगर हम एक्स मान लेते हैं तो सोचिए, यहाँ बताइए क्वेश्चन का फॉर्म तो यही हो गया, इसका कॉफिशिएंट एक है, इसका भी एक है, सब जगह एक है। तो इसका जो कॉफिशिएंट है उसका स्क्वायर, तो एक का स्क्वायर एक हो जाएगा। इसका कॉफिशिएंट कुछ नहीं है, एक, तो एक का स्क्वायर एक बराबर, इधर आपका सात बट्टा तेरह का स्क्वायर हो जाएगा, कितना हो जाएगा? उनचास बट्टा एक सौ उनहत्तर, और प्लस इधर क्या है आपका एक्स है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकालना है, एक और एक कितना, दो माइनस उनचास बट्टा एक सौ उनहत्तर, इधर प्लस में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में, तो उनचास बट्टा एक सौ उनहत्तर, और यह वैल्यू किसका हो जाएगा एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हटाते हैं तो इधर क्या होगा रूट हो जाएगा। सोल्व करिए, अगर आप यहाँ पे एक सौ उनहत्तर में दोगुना करके इसको घटाते हैं तो आप आ जाएगा आपका दो सौ नवासी, तो दो सौ नवासी ऊपर में बट्टा नीचे में कितना एक सौ उनहत्तर, और यह वैल्यू किसका है, यह वैल्यू आपका एक्स का है। दो सौ नवासी का वर्गमूल सत्रह और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना तेरह, तो सत्रह बट्टा तेरह यही आपका क्या होगा आंसर हो जाएगा। इस चीज़ को आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। डायरेक्ट कब करेंगे, जैसे यहाँ देखिए दोनों जगह कॉफिशिएंट यानी साइन थीटा और कॉस थीटा के गुना में जो वैल्यू है वो सेम है, तो अगर कॉफिशिएंट सेम हो उस केस में जो है सीधे हमें कर लेना है टू माइनस एक्स स्क्वायर। क्या कर लेना है, टू माइनस एक्स स्क्वायर। कब, जब कॉफिशिएंट सेम हो। लेकिन इसके पहले जो क्वेश्चन कर रहे थे उसमें क्या मिलता था, साइन थीटा का कॉफिशिएंट कुछ और होता था, कॉस का कॉफिशिएंट कुछ और होता था। लेकिन अगर कॉफिशिएंट सेम रहे, साइन प्लस कॉस का मान देकर के साइन माइनस कॉस का मान पूछे या साइन माइनस कॉस का मान देकर के साइन प्लस कॉस का मान पूछे, तो केवल आपको करना है टू माइनस एक्स स्क्वायर, तो दो माइनस जो एक वैल्यू दिया है वही एक्स का मान हो जाएगा, उसका स्क्वायर कर लेना है। जैसे यहाँ देखिए Sine plus cos plus sine का मान दिया, कॉस माइनस साइन का मान पूछा है, तो हमें सिर्फ क्या करना है, टू माइनस एक्स स्क्वायर, तो एक्स के जगह यानी इसका जो वैल्यू है उसका स्क्वायर, तो रूट दो का स्क्वायर दो और कॉस का स्क्वायर करेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, यही तो होगा, और root under two minus x square. यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, दो कॉमन ले लीजिए, तो अगर कॉमन लेते हैं तो यहाँ क्या बचेगा, एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, तो one minus cos square theta इधर हो गया, और यह बचेगा आपका रूट के भीतर। अब देखिए दो का वर्गमूल निकलेगा नहीं तो रूट दो और साथ ही साथ one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा, तो one minus cos square theta sine square theta होता है, और साइन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल साइन थीटा यानी root two into sine theta आपका आंसर हो जाएगा इसका, root two into sine theta विकल्प D, one minus cos square theta sine square theta, और साइन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल क्या निकलेगा, साइन थीटा। यहाँ देखिए sine theta minus cos theta का मान दिया, इसका मान पूछा है, तो हम सिर्फ क्या करेंगे टू माइनस एक्स स्क्वायर, तो एक्स का मान एक बट्टा दो है, इसका स्क्वायर एक बट्टा चार हो जाएगा। सोल्व करिए, चार दूना आठ माइनस एक सात, सात बट्टा चार, तो सात का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट सात और चार का वर्गमूल दो, इसको कैलकुलेट करिए, चार दूना आठ माइनस एक क्या होगा, सात बट्टा चार, तो सात का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट सात और चार का वर्गमूल कितना होगा दो, रूट सात बट्टा दो विकल्प सी आपका यहाँ पे सही आंसर। आगे चलिए अगला सवाल देखिए, आगे देखिए अगला जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे क्या है।
अगर मान लीजिए कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी दे रखा हो, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, अलग अलग कॉन्सेप्ट है। और अगर A square plus B square बराबर सी स्क्वायर हो रहा हो, क्या हो रहा हो, A square plus B square बराबर सी स्क्वायर हो रहा हो, उस केस में साइन थीटा के गुना में जो वैल्यू होगा वह हो जाएगा आपका लंब यानी परपेंडिकुलर, कॉस थीटा के गुना में जो वैल्यू होगा वह हो जाएगा आपका आधार यानी कि बेस, और जो बराबर में वैल्यू होगा वह हो जाएगा आपका कर्ण। तो जब लंब आधार कर्ण मिल गया, फिर हमें कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पूछ ले हम आसानी से बता सकते हैं। तो यहाँ देखिए आप, देखिएगा A cos theta plus B sine theta बराबर क्या है तेरह, तो क्या पाँच बारह तेरह, पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर बराबर तेरह का स्क्वायर हो रहा है? पाँच का स्क्वायर पच्चीस, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में पच्चीस जोड़ेंगे एक सौ उनहत्तर, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, और ऐसे क्वेश्चन में रहता ही है। क्या पाँच बारह तेरह ट्रिपलेट बना रहा है? बना रहा है। तो जो साइन थीटा के गुना में होगा वह वैल्यू हो जाएगा लंब, तो लंब हो गया हमारा बारह। जो कॉस थीटा के गुना में होगा वह वैल्यू हो जाएगा आधार, और जो बराबर में होता है वह कर्ण होता है। तो लंब बारह, आधार पाँच, कर्ण तेरह। टेन थीटा होता है लंब बट्टा आधार, पी बट्टा बी। तो भाई पी का वैल्यू कितना है आपके पास? पी का वैल्यू बारह है और बी का वैल्यू पाँच, तो बारह बट्टा पाँच इस क्वेश्चन का आंसर। कुछ भी पूछता हम इसको बड़े आराम से बता सकते थे। अगले क्वेश्चन में आइए, यहाँ देखिए नौ चालीस इकतालीस ट्रिपलेट बनता है, तो साइन थीटा के गुना में जो वैल्यू होगा वह लंब, तो लंब हो गया नौ। कॉस के गुना में जो वैल्यू होगा वह आधार, तो आधार हो गया चालीस, जो बराबर में वैल्यू होगा वह कर्ण, कर्ण हो गया इकतालीस। कॉस थीटा क्या होता है? आधार बट्टा कर्ण यानी कि बी बट्टा एच, तो आधार कितना है आपका इस बार चालीस और कर्ण कितना इकतालीस, तो चालीस बट्टा इकतालीस इस क्वेश्चन का आंसर, चालीस बट्टा इकतालीस विकल्प भी हो जाएगा। आगे चलिए, यहाँ देखिए साइन थीटा के गुना में जो वैल्यू होगा वह लंब, तो लंब इतना हो जाएगा। कॉस थीटा के गुना में जो वैल्यू होगा वह आधार, तो आधार इतना हो गया, और जो बराबर में होता है वह कर्ण, तो कर्ण इतना हो गया। हमें क्या बताना है? टेन थीटा, तो टेन थीटा क्या होता है? लंब बट्टा आधार होता है ना, तो आप बताइए कि लंब कितना है? सर लंब है A square minus B square, और आधार कितना है? आधार है आपका यहाँ पे टू ए बी, तो यहाँ क्या लिखेंगे हम? टू ए बी लिखेंगे, तो A square minus B square और नीचे में टी टू ए बी रहेगा। आंसर हमारा विकल्प बी हो जाएगा। यही है ना, A square minus B square और नीचे में टू ए बी, तो विकल्प बी इस क्वेश्चन का सही आंसर। इस पैटर्न पे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, डिटेल में अभी इसको नहीं देखेंगे, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझिए कि इस कॉन्सेप्ट पे अगर क्वेश्चन आपका आ गया तो फटाफट से आपको क्या करना है, अपना आंसर यहाँ पे चुन लेना है। और आगे देख लीजिए यहाँ पे ये आपका sec theta plus tan theta का मान अगर दिया है और सेक माइनस टेन का मान पूछा है तो इसका बस उल्टा कर देना है और कुछ नहीं करना है। सेक प्लस टेन का मान अगर एक्स तो sec theta minus tan theta का मान वन बाई एक्स। उसी तरह से अगर सेक माइनस टेन का मान दे दिया, सेक प्लस टेन का मान पूछा तो भी हम क्या करेंगे, उल्टा कर लेंगे। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है? वन होता है। अब यह a square minus b square का फॉर्म है तो इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस बी यानी कि sec theta minus tan theta और इंटू क्या लिख सकते हैं? ए माइनस बी यानी कि sec theta plus tan theta. Sec theta plus क्या लिख सकते हैं? टेन थीटा लिख सकते हैं। इज इक्वल टू क्या होगा? इज इक्वल टू वन होगा। अब सोचिए कि अगर सेक माइनस टेन का मान एक्स दिया है तो हम यहाँ एक्स रखेंगे तो सेक प्लस टेन का मान क्या हो जाएगा? वन बाई एक्स हो जाएगा। और अगर सेक प्लस टेन का मान एक्स दिया है तो यहाँ अगर एक्स रखते हैं तो इसका मान क्या हो जाएगा? यह एक्स भाग में चला जाएगा। कहने का मतलब सेक प्लस टेन के मान का उल्टा सेक माइनस टेन का मान होगा और सेक माइनस टेन के मान का उल्टा सेक प्लस टेन का मान होगा। खूब पूछता है ऐसा क्वेश्चन। और ठीक उसी प्रकार से कॉसेक प्लस कॉस थीटा का मान अगर एक्स है तो cosec theta minus cot theta का मान सिर्फ़ चिन्ह बदला है, वन बाई एक्स हो जाएगा। और cosec theta minus cot theta का मान देकर के कॉसेक प्लस कॉट का मान पूछा है तो इसको भी हम क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे। कुछ भी मान दे देता है, जैसे मान लीजिए कि कॉसेक माइनस कॉट का मान यहाँ दे देगा क्वेश्चन में 2.5, इसका मान पूछ दिया तो वन बाई हम क्या करेंगे, 2.5 कर लेंगे। अब इसको सोल्व करिए, एक बट्टा दो दशमलव पाँच है, पॉइंट हटाएँगे तो ऊपर में दस हो जाएगा, पाँच दूना दस, पंचे पच्चीस, दो बट्टा पाँच आंसर। तो इस तरीके से हम लोग अपना आंसर यहाँ पे निकाल सकते हैं। जब हमारे पास क्या होगा, जब हमारे पास जो है सेक प्लस टेन का मान देकर के सेक माइनस टेन का मान पूछे, सेक माइनस टेन का मान देकर के सेक प्लस टेन का मान पूछे, कॉसेक माइनस कॉट का मान देकर के कॉसेक प्लस कॉट का मान पूछे और माइनस वाला देकर के प्लस वाला पूछे। क्लियर? आइए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन करते हैं। देखिए cosec theta minus cot theta सात सात बट्टा दो है। क्या है यहाँ पे? Cosec theta minus cot theta का मान कितना? इसका मान है सात बट्टा दो। अच्छा पूछा क्या है? अगर हमसे पूछ दिया होता ना कि cosec theta plus cot theta का मान, तो हम क्या बता देते? हम बोलते कि sir cosec theta plus cot theta का मान इसका उल्टा यानी दो बट्टा सात हो जाएगा, लेकिन ऐसा तो पूछा नहीं है। पूछा क्या है? हमें इस क्वेश्चन में बताना है कॉसेक थीटा का मान क्या होगा। अब एक बात ध्यान से समझिए, अलजेब्रा में इस बात को हम बताते हैं कि अगर a माइनस बी और a प्लस बी का मान दिया जाए और आपसे a का मान पूछा जाए यानी कॉसेक थीटा का मान पूछा जाए जो कि दोनों जगह प्लस में है, तो इन दोनों वैल्यू को जोड़ करके दो से भाग, यानी हम क्या करेंगे, सात बट्टा दो में दो बट्टा सात को जोड़ेंगे और इसमें भाग कर लेंगे कितना से, इसमें हम भाग कर लेंगे दो से। कहने का मतलब यह है कि x प्लस वाई का मान अगर बारह है और x माइनस वाई का मान अगर तीन दे रखा है और x का मान पूछ दिया तो हम इस दोनों को जोड़ करके दो से भाग यानी बारह और तीन पंद्रह बट्टा दो कर लेंगे। और y का मान जो कि एक जगह माइनस में है इसका पूछ लिया तो दोनों को घटा करके दो दो से भाग, तो बारह माइनस तीन नौ, नौ बट्टा दो ऐसे करते हैं। तो वही चीज़ देखिए, a माइनस बी का मान पता है, a प्लस बी का मान पता है, a का मान पूछा है तो दोनों को जोड़ करके भाग दो से भाग, अगर b का मान पूछता जो एक जगह माइनस में है तो दोनों को घटा करके दो से भाग करते। अब हमारा आंसर यही होगा।
अब इसका भिन्न का जोड़ करिए कितना हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई उनचास, उनचास और दो दूना चार, उनचास और चार कितना हो जाएगा तिरपन, तिरपन बट्टा गुना करके नीचे लिख दीजिए। भिन्न का जोड़ करने का यही तरीका है, दोनों को गुना करके नीचे लिखिए, सात दूना चौदह, क्रॉस में गुना करिए उनचास चार, उनचास और चार तिरपन, और इसमें दो से भाग, दो से भाग करने का मतलब एक बट्टा दो से गुना होता है, दो से भाग करने का मतलब एक बट्टा दो से गुना, तो यह तिरपन बट्टा कितना हो जाएगा अट्ठाईस, तो तिरपन बट्टा अट्ठाईस आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। दो से भाग करने का मतलब क्या होता है आपका एक बट्टा दो से गुना। अब अगर मान लीजिए कॉट थीटा का मान पूछता तो हम क्या करते, हम बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को घटा करके दो से भाग कर लेते, डायरेक्ट आंसर आ जाता।